करें योग रहें निरोग। कहा भी जाता है सुबह की हवा लाखों की दवा। Very happy international yoga day. Hello everyone, दोस्तों नमस्कार। SoundOfMind YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम जानते हैं आज है 21 जून।
Everyone, Sound of Mind YouTube channel.
21 जून को हर साल World yoga day या फिर International yoga Day के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। आज के इस video में हम देखने वाले हैं कि yogaday कब से स्टार्ट हुआ और क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, इसका उद्देश्य क्या है और 2021 के लिए इसकी क्या theam रखी गई है और योग करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और योग करना क्यों आवश्यक है। इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, यह video सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। और इस video में मैंने अपनी खुद की योग करते हुए वीडियो क्लिप भी अपलोड की हुई हैं, तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि योग क्या है। योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत शब्द युज से हुई है, जिसका मतलब होता है जुड़ना। कुछ लोगों को लगता है कि शरीर को मोड़ने, खींचने, आड़ा तिरछा करने तथा सांस को अंदर बाहर लेने को ही योग कहा जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बल्कि योग से हमारे शरीर, मस्तिष्क और आत्मा का एक साथ मिलन होता है। और कई बड़े योगियों, गुरुओं ने योग के बारे में बताया भी है कि योग किसी को भी आसानी से नहीं आता, बल्कि इसका प्रतिदिन अभ्यास करना पड़ता है। हमारे भारत के बाबा रामदेव योग गुरु के नाम से फेमस, जिन्हें फादर ऑफ योग भी कहा जाता है, वही योग गुरु बाबा रामदेव का कहना है कि मन को भटकने ना देना और एक जगह स्थिर रखना ही योग है। चलिए अब हम देखेंगे International yoga Day स्टार्ट कब से हुआ। सन 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के तौर पर मनाए जाने की घोषणा की थी। और इसके बाद सन 2015 से हर साल यह कंटिन्यू वे में सेलिब्रेट किया जाता है। 2015 में फर्स्ट yogaday मनाया गया था और 2021 का yogaday सेवन्थ नंबर का yogaday है। और इसके साथ साथ सन 2014 को गांधी जी के बर्थडे के दिन से 2 अक्टूबर से एक और अभियान की शुरुआत हुई थी। तो यदि आपको पता है वो अभियान का नाम तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम देखेंगे कि इसके मनाए जाने का क्या कारण है। 21 जून को साल का सबसे ब-, लंबा दिन होता है, यानी कि धरती पर, इस पृथ्वी पर सूर्य जो होता है सबसे ज़्यादा समय तक रहता है। 21 जून को यानी कि आज के ही दिन सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत पड़ती हैं और कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है और भारत जो है पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, इसलिए 21 जून को सबसे लंबा दिन होता है। योग दिवस मनाने के उद्देश्य की बात की जाए तो योग का उद्देश्य न सिर्फ मानसिक एवं शारीरिक उपचार करना, बल्कि योग के प्रति लोगों को जागरूक करना और इसका अभ्यास करने की कला किसी भी व्यक्ति के मन, मस्तिष्क, शरीर, आत्मा को नियंत्रित करने में मदद करती है। और योग जो है आत्मा को परमात्मा से मिलाने का काम भी करता है। 2021 के लिए international yoga day, world yoga day की यदि theam की बात की जाए तो स्वास्थ्य के लिए योग यानी कि yoga_for_Wellness।
रखी गई है, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के व्यू से देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब हम बात करेंगे योग के फ़ायदे के बारे में। तो योग से हमारे बॉडी में काफ़ी सारे फ़ायदे मिलते हैं। योग हमारी बॉडी के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। हमें अपने बिजी शेड्यूल में से 24 घंटे में से 15 से 20 मिनट ज़रूर निकालना चाहिए और अपनी हेल्थ के लिए ज़रूर देना चाहिए। कुछ तीन चार ऐसे प्राणायाम हैं जो सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, जो मैं खुद करता हूँ। जैसे पहला आता है अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम बहुत ही आसान है। इसमें नाक के एक छिद्र से सांस लेना है और होल्ड करके कुछ सेकंड के बाद इसे दूसरे छिद्र से छोड़ देना है। इसके बाद दूसरे छिद्र से फिर सांस लेना है और फिर पहले छिद्र से छोड़ देना है। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं हमारे बॉडी के लिए। अनुलोम विलोम प्राणायाम के फ़ायदे की बात की जाए तो इससे हृदय संबंधी रोग, मधुमेह, डायबिटीज रोग और हड्डियों से जुड़े गठिया रोग, माइग्रेन, सिर दर्द प्रॉब्लम संबंधी बीमारियां सही हो जाती हैं। अब देखते हैं कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम के भी फ़ायदे हैं। फेफड़ों को मजबूत करता है, फेफड़ों की क्लीनिंग करता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे फेफड़ों में ओ टू ऑक्सीजन गैस भर सके। कपालभाति प्राणायाम में सांस को अंदर खींचना और छोड़ना रहता है। इससे श्वास संबंधी जो भी रोग होते हैं वो भी सही हो जाते हैं। इससे किसी को थोड़ा सा भी ज़्यादा चल लेने से, दौड़ लेने से या फिर थोड़ा ज़्यादा काम कर लेने से सांस फूलने लगती है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। हम देखेंगे भ्रामरी प्राणायाम के बारे में। इसमें सांस को अंदर लेकर बाहर नाक बंद करके मुंह के माध्यम से साउंड को भौंरी की आवाज़ में बाहर निकाला जाता है, इसलिए इसे भ्रामरी प्राणायाम कहा जाता है। इससे भी हमारे शरीर में काफ़ी सारे फ़ायदे मिलते हैं, जैसे तनाव मुक्त, स्ट्रेस फ्री रहता है, आत्मशांति मिलती है, काम में मन लगता है और जिसको नींद नहीं आती उसके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है ये। किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से इसमें मुक्ति मिलती है। चलिए अब हम बात करते हैं सूर्य नमस्कार के बारे में। इसमें बारह आसन होते हैं। सूर्य नमस्कार एक यह ऐसा योगासन एक्सरसाइज है जिसमें पूरी बॉडी के एक्सरसाइज हो जाते हैं और पूरी बॉडी की स्ट्रेचिंग हो जाती है। यह एक्सरसाइज हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें कमर दर्द हो या फिर पाचन तंत्र सही से काम ना कर रहा हो, पाइल्स की समस्या हो, पाइल्स की बीमारी हो, बवासीर की बीमारी हो, इन सभी बीमारियों को दूर करता है। इसके साथ साथ यह हमारी मेमोरी पावर को भी बूस्ट करता है। जैसा कि देखा जाए तो हमें योग नियमित रूप से 10-15 मिनट पर डे करना चाहिए। योग से हमारी बॉडी को काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं, हमारी बॉडी हेल्दी रहती है, स्वस्थ रहती है। स्टूडेंटों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है योगा। स्टूडेंटों में माइंड के कंसंट्रेशन को बढ़ाता है, मेमोरी पावर को बूस्ट करता है और एनर्जेटिक बनाता है ताकि पढ़ाई में और काम में मन लगे। आज के इस स्पेशल yogaday की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा, हेल्पफुल होगा और फ़ायदेमंद होगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि यह इन्फॉर्मेशन और भी सभी लोगों को पहुंच सके। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। Thanks for watching और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।